आज की समय में टीवी अंडस्ट्री में हीना खांट, रुपाली गांगुली, पर्नाली राठ और शिवांगी जोसी शहत कई एक्टरस राज कर रहे हैं लेकिन कुछ हसीना उन्हें शानदार काम करने के बावजुद नाम शारत पाने के बावजुद रातो रात इस अंडस्ट्री को छोड़ दिया, आज हम आपको उन्हें के बारे में बताएंगे नमबर एक पर आदी हैं एक्टरस अनूप्रिया कपूर, इनको एक्टा कपूर के सिरियल तेरे लिए से पहचाण मिली थी, इस सिरियल में एक्टरस ने एक्टर हर्षत चोपड़ा के साथ रोमांस किया था, अनूप्रिया लाइम लाइट से दूर अपनी मेरेड लाइफ मे खुश है, नमबर दो पर हैं, एरिका फेर्नेंडस, इनकी पॉपलाइटी आज भी काफी जादा है, लेकिन एक्टरस इंटीवी इंडस्ट्री को छोड़ दुबई में शिफ्ट हो चुकी है, वहां रहते हुए अपने करियर में काम कर रहे हैं, आपको बता दें कि एरिका एक्ता कपुर के सिरियल को सौटी जिन्धिकी टू में लीड रोल निबाया था, नमबर 3 पर हैं मोहिना कुमारी, टीवी इंडस्टी के खूप सूथ एक्टरस में से एक है, मोहिना कुमारी, इन्होंने जे रिष्टा क्या क्यलाता है, में कीर्ति के रोल को निबाकर का फेर पॉप्लियाइटी हासल की थी पर आज मोहिना अपने परसनल लाइफ में बिजी हैं मोहिना ने शादी के बाद टीव इंडस्ट्री को छोड़ दिया है अगले नमर पर हैं रुचा हस्बनेज रुचा सीरियल साथ निवाना साथिया में नजर आई थी रुचा ने इस सीरियल स से बहुत यहरा पॉप्लियाइटी हासल की थी रुचा ने शादी के बाद अंडस्ट्री से दूरी बना लेकिन वो सोचली मीडिया अपने फैंस के साथ कनेक्ट होती रहती हैं अगले नमर पर हैं अनिता हसंदा ने अनिता टीवी की पॉप्लर नाग ने इन्होंने कई सारे टीवी शोज में काम किया है बेटे को जनम देने के बाद अनिता ने वी टीवी से दूरे बना ली वैसे जे एक्टा कपूर के सिरियल नागिन 3 में नजर आई थी पर उसको इनका बड़ा कामबैक नहीं कह सकती अगले नमर पर हैं प्रांची दसाई प्रांची एक समय पर ट अग्टर्स को रातो रात स्टार बना दिया था आज ये अक्टरस में टेवी से काफी दूरे बना चुकी है इस लिस्ट में नमबर पराती हैं दिशा वकानी इनको फैंस दया बैंक की नाम से जानते हैं जो सेरियल तार्क मैता का उल्टा चश्मा में शा गई थी दया की मां आज भी फैंस करते रहते हैं मज़े की बात तो जे है कि मेकर्स को आज भी दिशा की जगा दूसरे दयाबैन नहीं मिली तो इन सबी अक्टरस में से आपकी फेवरेट अक्टरस कौन थी हमें कमेंटर वाक्स में जूर बताएं वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को कर दें चैनल पर नए हूँ चैनल को सब्सक्राइब करने टांकि ऐसी वीडियो आपको मिलती रहें